सबसे पहले आप इस वीडियो को देखें, उसके बाद में इस वीडियो पर कुछ कमसरे करता हूं। ग्यारहजार की रासी इनाम की रूप में दी जाएगी। हम लोग आब हाँ हिंदू बेटियों को बचाओ और मुस्लिम बेटियों को लेके आओ। नाजरीन कराम, आप हजरात ने ये वीडियो बहुर समात किया होगा। अब मैं इस पर कुछ तबसरे कर रहा हूं समात किजिए, आप मेरी बात को भी अखीर तक सुने, इन्शाल्ला बहुत कुछ आपको सीखने का और समझने का मौका मिलेगा। देखिए नाजरीन, इस वीडियो में कहा गया है, कोई भी हिंदू लड़का, अगर किसी मुस्लिम लड़की को भगा के लाता है, और वो उससे मेरेज कर लेता है, तो उसे ग्यारा हजार रुपे दिया जाएगा। कुल मिलाकर, खुलासा ये है कि अगर कोई हिंदू लड़का, मुस्लिम लड़की को भगाता है, उसकी जिन्दगी को बर्बाद करता है, उसे इसलाम से दूर करता है, उसे हिंदू बना लेता है, तो उसे ग्यारा हजार रुपे दिया जाएगे। कितनी अफसुशनाक बात है, ह resize खुमत क्या कर रही आकिर, खुमत ने एलान किया था, इसी सरकारंने एलान किया था और कहा था, कि देश बचाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, ये नारे कहा चलेगे, देश बच रहा है, जब देश की बेटिया नहीं बच रही है, त इसी हुकूमत ने कहा था, जब तलाक की बात आई थी, तो यह इस हुकूमत ने कहा था, कि हम मुस्लिम लड़कियों के तलाक होने नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे? इसलिए कि हम बेटी बचाएंगे, बेटी पढ़ाएंगे. बेटियां बच रही है कहां चला गए ओओए ऐ्लान क्यों ऐसे लोGUों पर एफाइड दरज नहीं कह जाता है क्यों ऐसे लोगों को जेल के सलाखों तक नहीं पहुँचा जाता है एक तरफ फैसला क्यूं हो रहा है क्यूं चेहरा पहचाना जा रहा है आखिरी जल्म औ सित्म नहीं है यह क्या हो रहा है यह कौन से नंगी नाच हो रही है हुकुमत क्या सोच रही है अपने आपको इन्ना वस्षा रभी के लशदीद सुनो जालिमो अगर तुमने होश के नाखुन नहीं लिये तो मेरे रभ का फर्मान है के मेरी पकड सक्त है जब रभ की पकड आएगी अल्ला की पकड आएगी अल्ला के आजब आएगा उस वक्त तुम जिन्दा जावेद जमीन के अंदर धसा दिये जाओगी इसलिए सुनो फैसला एक तरफा नहीं होना चाहिए इसलिए इसलिए जाएगी किसी तरह के कोई ऐलान करता है मुस्लिम की कोई तन्जीम कुछ कहती है तो उसके खलाब भी अफाइर दर्ज होना चाहिए उसके खलाब भी जो हो सकता है वो करना चाहिए किसी भी धर्म का आदमी किसी धर्म के बारे में कुछ कहता है तो उसके खिलाफ एफाय दर्ज होना चाहिए, इनसाफ मिलना चाहिए, यही एक हुकूमत का काम है, अगर हुकूमत यह काम नहीं कर रही है, इसका मतलब एक सरासर जल्म कर रही है, मैं हुकूमत से यह उम्मीद रखता हूँ, कि वो जरूर भी जरूर इसका सई फैसला करेंग कर दो